Welcome to my YouTube channel. तो आज का जो हमारा कॉन्सेप्ट है वो है social action, जो आपका दिया हुआ है मैक्स वेबर ने। मैक्स वेबर की बायोग्राफी हमने कवर कर ली, उनके जो कॉन्सेप्ट थे, बुक्स थी, उनको हमने देख लिया है। बुक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में पूछी जाती हैं, तो उसे आपने वीडियो नहीं देखी है बायोग्राफी की तो ज़रूर देखिएगा। इसमें हमने इनके जो भी थ्योरीज़ हैं सीक्वेंस से मैंने बता दी हैं। अब हम वन बाई वन उसको डिटेल में देखेंगे। तो ये आपका फर्स्ट जो मैक्स वेबर का है, फर्स्ट कॉन्सेप्ट है samajik kriya. ओवरऑल यदि कहें तो आपके जो वेबर हैं ये samajik kriya की बात करते हैं। samajik kriya के आधार पर अन्य कॉन्सेप्ट जो भी इन्होंने दिए हैं उसको साइड बाय साइड करते हैं, बताते हुए कि जो सत्ता है, वर्ग है, स्थिति है, परिस्थितियां हैं, ये सब जो क्रियाओं पर ही निर्भर करती हैं। समाज में जो क्रियाएं होती हैं, एक्शन होते हैं, सामाजिक क्रियाएं होती हैं, उनके माध्यम से हम समाज को समझ सकते हैं। तो ये इनका कॉन्सेप्ट है और उन्होंने इसे कितने भागों में बांटा है ये सभी कुछ हम देखेंगे इस वीडियो में। और हमने इसके जो टाइप बताए हैं, मैक्स वेबर ने क्रिया के जो टाइप बताए हैं, विशेषताएं बताई हैं क्या हैं, तो ये सभी कुछ हम देखेंगे इस वीडियो में। कि टाइप्स बताए हैं तार्किक क्रिया, मूल्यांकनात्मक क्रिया, भावनात्मक या संवेगात्मक क्रिया, परंपरागत क्रिया, तो ये बताई हैं और इन्होंने विशेषताएं भी बताई हुई हैं। तो सभी कुछ डिटेल में देखेंगे। अभी तक आपने हमारा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब कर लें। यदि फर्स्ट टाइम हमारे चैनल को विजिट कर रहे हैं तो शेयर और सब्सक्राइब दोनों चीज़ कर लें, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। और ये जो सीरीज़ है आपकी पीजीटी का जो सिलेबस है उसे कवर करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। तो हमने जो कवर कर लिया, फर्स्ट यूनिट कवर कर ली है। सेकंड यूनिट के जो हमारे थिंकर हैं वेबर ये, और साथ में हमारे जो दुर्खीम हैं और स्पेंसर हैं, ऑगस्ट कॉम्ट हैं, ये जो थिंकर इनकी बायोग्राफी प्लस आप इनका जो भी कॉन्सेप्ट था सीरियल बाय हमने कवर कर लिया है। तो आज हमारा जो कॉन्सेप्ट है samajik kriya का है, तो इसे भी कवर करते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। samajik kriya क्या है? samajik kriya नॉर्मल समझें तो samajik kriya के दो प्रकार होते हैं, एक होता है व्यक्तिगत, एक सामाजिक। व्यक्तिगत कैसे होता है? व्यक्तिगत वैयक्तिक रूप से होता है, दूसरा एक सामाजिक क्रिया होती है। व्यक्तिगत क्रिया वो होती है जो व्यक्ति स्वयं के इच्छा के अनुसार स्वयं के साथ क्रिया करता है, अपनी इच्छा हुई और उसे कार्य उसने किया अपने आप, तो वो क्या है? वो सम, व्यक्तिगत क्रिया है। अपने स्वार्थ के लिए जो कोई भी क्रियाएं करना व्यक्तिगत क्रियाएं कहलाती हैं। और सामाजिक क्रियाएं वो होती हैं जो समाज के लिए की जाती हैं। समाज के के इम्पोर्टेंस को देखते हुए, समाज के प्रोस्पेक्ट को सोचते हुए कोई कार्य करना samajik kriya के अंतर्गत आता है। इन्होंने कहा कि वैयक्तिक क्रिया व्यक्ति की अपनी क्रियाएं होती हैं जो व्यक्ति जो खुद करता है। दूसरी क्रियाएं वो होती हैं जो व्यक्ति सामाजिक क्रिया वो होती है जो व्यक्ति दूसरों के लिए, दूसरी, दूसरों के लिए करता है और उसे उस, यदि वो कर रहा है तो वो दूसरे की बातों से या किसी ने कह दिया कि नहीं इस तरीके से काम होना चाहिए या इस तरीके से होना है, तो अगला व्यक्ति क्या करता है, तो उसी को फॉलो करता है कि हाँ हमें ऐसे करना है। तो इस क्रियाओं को इन्होंने क्या कहा, इन्होंने इस क्रिया को सामाजिक क्रिया कहा कि समाज के पर्सपेक्टिव को ध्यान में रखते हुए, समाज के दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए कार्य को करना सामाजिक क्रिया कहलाता है। ठीक है, हमने ये समझ लिया कि क्रिया इन्होंने बताई है, तो ये व्यक्तिगत क्रिया की बात नहीं करते हैं, ये सामाजिक क्रिया की बात करते हैं। ठीक है, पॉइंट आउट हो गया हमारा, साइड में हो गया व्यक्तिगत क्रिया, उससे इनका कोई लेना देना नहीं है, ये बात करते हैं सामाजिक क्रिया के बारे में। ठीक है, चलिए, तो मैक्स वेबर ने जो सामाजिक क्रिया दी है ये samajshastra की केंद्रीय अध्ययन के रूप में दी है। इन्होंने क्रियाओं को जो है सामाजिक क्रिया को, क्रिया को इन्होंने केंद्र में रखा है और samajshastra को व्यक्त किया है। सामाजिक क्रिया को व्यक्त करते हुए samajshastra को जो है ये दिया है। सामाजिक क्रिया के विषय में पहले तो हल्फ जो मार्शल हैं इन्होंने विचार व्यक्त किए थे, उन्होंने गतिविधि एक्टिविटीज़ की अवधारणा को प्रतिपादित किया था। इसके बाद जो प्लेटो जी थे, इटली के थे, तो इन्होंने विशिष्ट चालकों अथवा भ्रांत तर्कों के संदर्भ में क्रिया के बारे में बताया था। ठीक है, तो अब देख लेते हैं सामाजिक क्रिया। सामाजिक क्रिया को सामाजिक क्रिया तभी कहा जा सकता है दुर्खिम सॉरी वेबर के अनुसार जब कि इस क्रिया को करने वाले व्यक्ति या व्यक्तियों द्वारा लगाए गए व्यक्तिनिष्ठ अर्थ के कारण या क्रिया दूसरे व्यक्ति के व्यवहार द्वारा प्रभावित हो और उसी के अनुसार उसकी गतिविधि निर्धारित हो। ठीक है, समझ में आया? कार्य व्यक्ति ही करता है, लेकिन जो व्यक्ति कार्य कर रहा है या करने जा रहा है उसका प्रभाव दूसरे व्यक्ति की क्रियाओं या दूसरे व्यक्ति के परिप्रेक्ष्य में होना चाहिए, ये कहते हैं। ठीक है, विशेषताएँ देख लेते हैं, इससे क्लियर हो जाएगा। इन्होंने कहा सामाजिक क्रिया दूसरे व्यक्तियों की भूतकाल, वर्तमान और भावी व्यवहार द्वारा प्रभावित हो सकती हैं। कैसे? यदि एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति दूसरे किसी अन्य व्यक्ति पर किसी पिछली दुश्मनी का बदला लेने के लिए आक्रमण करता है तो वह सामाजिक क्रिया होगी, क्योंकि इस कारण जो आक्रमण उसने किया है उसका क्रिया का संबंध उस आक्रांत व्यक्ति की किसी क्रिया से प्रभावित अथवा प्रतिक्रिया स्वरूप होता है। उसी प्रकार क्लास में जैसे एक प्रोफेसर है, लेक्चर देने के लिए नोट्स लेकर भी सामाजिक क्रिया करता है, जैसे कि वो नोट्स लेकर जा रहा है या भी किसी क्रिया जो है वर्तमान समय में प्रोफेसर द्वारा दी जाने वाली लेक्चर की प्रतिक्रिया स्वरूप हो रही है। उसी प्रकार एक विद्यार्थी जब अपनी प्रैक्टिकल परीक्षा के लिए तैयारी करता है तो उसकी जो क्रिया होती है सामाजिक क्रिया होती है, क्योंकि वह क्रिया उस परीक्षा को लेने वाले परीक्षक की भावी क्रिया द्वारा प्रभावित होती है। ठीक है, नेक्स्ट ये कहते हैं जो प्रत्येक प्रकार की क्रिया होती है सामाजिक क्रिया नहीं है। उन्होंने कहा कि जो सभी क्रियाएँ हैं, जो समाज में क्रियाएँ होती हैं, सभी क्रियाएँ सामाजिक नहीं होती। उन्होंने कहा कि जो क्रियाएँ हो रही हैं समाज में, सभी जो क्रियाएँ हैं वो सामाजिक नहीं हैं। जैसे मान लें यदि दो साइकिल वाले साइकिल चला रहे हैं, आपस में टकरा जाएं तो इसे हम सामाजिक क्रिया नहीं कहेंगे। लेकिन यदि टकरा के वो आपस में हाथापाई करने लगते हैं तो ये क्या होगा, सामाजिक क्रिया होगी। कहने का मतलब वेबर का ये है कि यदि क्रियाएं हो रही हैं उसमें इंटरेक्शन ज़रूरी है। ये नहीं आपस में आमने सामने से कोई साइकिल सवार जा रहे हैं और वो टकरा जाते हैं लेकिन कोई प्रतिक्रिया नहीं करते, तो वो क्या है, वो सामाजिक क्रिया नहीं है। जब तक वो एक दूसरे से क्या भिड़ते नहीं हैं, लड़ाई नहीं करते, गाली गलौज नहीं करते, हाथापाई नहीं करते, तब तक ये सामाजिक क्रिया। नेक्स्ट है, मनुष्य का प्रत्येक प्रकार का संपर्क भी सामाजिक संपर्क नहीं होता। कहने का मतलब यह है कि सामाजिक क्रिया तो ना तो अनेक व्यक्तियों द्वारा की जाने वाली एक सी क्रिया को कह सकते हैं और ना ही उस क्रिया को कह सकते हैं जो केवल दूसरे व्यक्तियों द्वारा प्रभावित होती है। मान लीजिए सड़क पर अनेक व्यक्ति जा रहे हैं, वर्षा होने लगी, सभी ने अपना छाता खोल लिया। इस प्रकार की जो क्रिया है ये सामाजिक नहीं है, क्योंकि छाता खोलने वाले व्यक्ति की क्रिया एक दूसरे की क्रिया से कोई भी संबंध नहीं रखती है और ना ही किसी व्यक्ति का व्यवहार अन्य किसी व्यक्ति के क्रिया के व्यवहार पर प्रभाव डालता है। यह क्रिया तो वर्षा से संबंधित है तथा उससे उसका जो प्रभाव है, प्रभाव व्यक्ति प्रभावित होता है तो वो छाता खोल लेता है। उसी प्रकार समाचार में जैसे नेता होते हैं, विशेष भाषण के तौर पर जब हम पढ़ते हैं तो कोई क्रोध हो मतलब क्रोधित होता है, किंतु यह सामाजिक क्रिया नहीं है, क्योंकि इस प्रकार की क्रिया दूसरों की क्रियाओं या क्रियाओं द्वारा अर्थपूर्ण रूप से प्रभावित नहीं है। इसकी जो इस संबंध में वेबर जी जो हैं वो कहते हैं कि दूसरों की क्रिया का अनुसरण मात्र ही सामाजिक क्रिया नहीं कही जा सकती, जब तक अन्य व्यक्ति को जिसका कि अनुसरण किया जा रहा है, क्रिया से अर्थ पूर्ण संबंध रखता हो या उसकी क्रिया द्वारा अर्थपूर्ण रूप से प्रभावित ना होता हो। उदाहरण के लिए, मैं एक विद्यार्थी को एक शॉर्टकट रास्ते से विद्यालय जाते हुए देखता हूँ और दूसरे दिन उसी रास्ते का अनुसरण करते हुए, अर्थात उसी रास्ते में मैं विद्यालय जाने लगूं, तो मेरा यह कार्य सामाजिक नहीं कहलाएगा, क्योंकि मैं यह कार्य उस समय दूसरे की क्रिया से किसी रूप में से संबंधित नहीं है। परंतु यदि किसी ड्रिल मास्टर साहब की क्रिया का अनुसरण करूँ तो वह क्रिया सामाजिक क्रिया होगी, क्योंकि मेरे यह क्रिया ड्रिल मास्टर साहब की क्रिया से जिसका कि मैं अनुसरण कर रहा हूँ अर्थपूर्ण अर्थ से संबंधित है। तो इस तरीके से जो आपके वेबर हैं उनके, उन्होंने सामाजिक क्रिया की विशेषताओं को इम्पोर्टेंस दिया और बताया ये क्रियाएं जो हैं समाज में सामाजिक क्रिया के अर्थपूर्ण ढंग से व्यक्त करने का साधन है। आगे देख लेते हैं, इन्होंने जो सामाजिक क्रिया को प्रभावित करने के लिए बताया कि सामाजिक क्रिया ना तो अनेक व्यक्तियों द्वारा की जाने वाली एक सी क्रिया को कहते हैं और ना ही उन क्रियाओं को की जाने वाले केवल दूसरे द्वारा प्रभावित क्रिया को ना हम, जैसा कि मैं अभी बता चुकी हूँ। चलिए अब आगे देख लेते हैं samajik kriya ke prakar क्या हैं। samajik kriya ke prakar, types of social action, इन्होंने टाइप्स बताए हैं। तार्किक क्रिया, मूल्यांकनात्मक क्रिया, भावनात्मक क्रिया, संवेगात्मक जिसे बोलते हैं, परंपरागत क्रिया। तो चार प्रकार की टाइप्स बताए हैं इन्होंने social action के। तो इन्हें भी देखते हैं, इन्होंने क्रिया के जो प्रकार बताए, इन्होंने जो बताए क्रिया समाज तार्किक क्रिया, इसके बारे में ये कहते हैं जो कि सचेत, ये क्रिया तार्किक क्रिया वो क्रिया है जो सचेत रूप से किसी योजना के अनुसार की जाए और उसके लक्ष्य तथा साधन, जो साधन है उसका पूर्ण ध्यान रखा गया हो। उदाहरण के लिए यदि कोई व्यक्ति है एक नया उद्योग धंधा चालू करने जा रहा है तो उसके लिए वह योजना बनाता है, फिर उसको योजना को योजना के अनुसार वस्तुओं की मांग करता है, साधनों का उपयोग करता है, फिर उसके उसे प्राप्त करता है, उसका ध्यान रखता है। जब वह इसी सभी पक्षों का निर्णय लेने के बाद वो क्या करता है, उद्योग में लगे सभी सदस्यों के अधिकतम लाभ के लिए कार्य करता है, तब वह तार्किक क्रिया कहलाती है। मतलब तार्किक क्रिया का मतलब तर्क के आधार पर किसी चीज़ को सोच समझ के व्यवस्थित ढंग से करना, ठीक है। मूल्यांकनात्मक क्रिया, इसमें क्या कहते हैं, इसमें कहते हैं कि जो क्रिया कलात्मक, धर्म या नैतिक रूप से की जाती है जो और जिसे किसी भी प्रकार से तर्क कारण के द्वारा स्वीकार भी कर लिया जाता है। जैसे हम मूल्यांकित रूप से क्रिया करते हैं, व्यवहार है, हम में से उन लोगों द्वारा आशा की जाती है कि धर्म जो है, नैतिक आदर्श जो है हमारे लिए प्रमुख हैं। इस प्रकार के कार्यों में अंतिम जो मूल्य और उपयोगिता होती है, कोई प्रश्न नहीं उठाता कि ऐसी चीज़ें क्यों हो रही हैं या कैसे हुआ है। आ, जैसे कि मान लीजिए रोज़ हम पूजा पाठ करते हैं, नियमित रूप से मंदिर जाते हैं, गिरजाघर जाते हैं, तो वास्तव में जो अंत में इसका लाभ होगा, फिर भी इस क्रिया का मूल्यांकन हम धार्मिक रूप से मुक्ति पाने की आशा में ईश्वर से प्रेम करते हैं और ईश्वर पे विश्वास करते हैं। तो इसमें हम क्या करते हैं, मूल्यांकन कर लेते हैं कि हाँ हो सकता है ये चीज़ें इस तरीके से होती हैं तो हम इसको ऐसे करेंगे तो आगे, जैसे नैतिक और धर्म धार्मिक रूप से आदर्शों को मानते हुए हम अच्छे और व्यवस्थित ढंग से एक आस्था के रूप में कार्य करते हैं। तो मूल्यांकन कर लेते हैं उस चीज़ का कि हाँ पूजा पाठ करने से हमें, गिरजाघर या मंदिर जाने से हमें मोक्ष मिलेगा, इस आशा में हम पूजा या ईश्वर के से प्रेम करते हैं। भावनात्मक और संवेगात्मक क्या होता है? यह क्रिया वो होती है जिसमें संवेग होते हैं, भावनाएँ होती हैं, ये हमें प्रेरित करती हैं। जैसे प्रेम व्यवहार होता है, शत्रुता होती है, घृणा होती है, क्रोध होता है, ये सब भाव होते हैं जिसके कारण जो क्रियाएँ होती हैं, व्यक्ति शक्तिशाली या संवेग के प्रभाव में आता है या फिर अत्यधिक क्रोधित हो जाता है तो वो क्रियाएँ करता है। तो वो जब वो क्रियाएँ करता है तो उससे उसका पश्चाताप, मतलब उसे दुख भी होता है और पश्चाताप भी होता है। यदि उस वो क्रोध में आके कोई ऐसा कार्य करता है तो उसे पछतावा भी होता है। तो ये सब जो क्रियाएँ होती हैं भावनात्मक और संवेगात्मक के अंतर्गत आती हैं। नेक्स्ट है आपका परंपरागत क्रिया। परंपरागत क्रियाएँ क्या होती हैं? इसमें जो होता है सामाजिक प्रथाएं जो होती हैं वो नियंत्रित करती हैं। इसमें जैसे व्यक्ति है बहुत समय से जो चीज़ें अनुकरित करता हुआ है, मतलब मानता हुआ चला आया, परंपरा जो उसकी रही है उसको फॉलो करता हुआ आया है, भूत में जो क्रियाएँ हुई हैं भूतकाल में उसे ही अब फॉलो कर रहा है और उसी को आगे बढ़ाते हुए उस व्यवहार को वो करने के लिए बाध्य होता है, क्योंकि सब लोग उसी का को विशेष मानते हैं, उस व्यवहार को मानते हैं। प्रथाओं का अनुसरण करना परंपरागत क्रिया के एक उदाहरण है। ठीक है, तो ये क्रिया जो है परंपरागत क्रियाएं कहलाती हैं जो परंपराओं से चली आ रही हैं।
और यदि इन्होंने ये भी बताया कि आप यदि क्रियाओं को समझना है तो कुछ विधि हैं जिनके माध्यम से आप क्रियाओं के अर्थों को, क्रियाओं को समझ सकते हैं कि हाँ सामाजिक क्रियाएं क्या हैं। बौद्धिक विधि के द्वारा, तार्किक विधि के द्वारा। इन्होंने बौद्धिक विधि के द्वारा कहा कि आप बौद्धिक विधि का प्रयोग करके सामाजिक क्रिया को समझ सकते हैं। इन्होंने कहा तर्क तर्काश्रित विधि, तर्क के माध्यम से, गणित शास्त्रीय विधि, गणित आश्रित विधि, इसके माध्यम भावनात्मक विधि, इनके माध्यम से आप क्या कर सकते हो, सामाजिक क्रिया को समझ सकते हो। भावनात्मक तरीके से इन्होंने प्रत्यक्ष अवलोकन करने के लिए कहा और व्याख्यात्मक विधि को फॉलो करने के लिए कहा। बौद्धिक विधि में इन्होंने तर्क लगाने और गणितीय जो विधि होती है उसको फॉलो करने के लिए कहा है, ठीक है। और भावनात्मक रूप से इन्होंने कहा कि प्रत्यक्ष रूप से अवलोकन करिए और या फिर व्याख्यात्मक विधि का प्रयोग करिए। तो इन विधियों के माध्यम से आप क्या कर सकते हो, आप samajik kriya को समझ सकते हो। तो ये था हमारा आज का कॉन्सेप्ट जो samajik kriya का आपके वेबर जी ने दिया था। I hope आपको समझ में आया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है, और लाइक और फीडबैक ज़रूर दिया करिए कमेंट बॉक्स में कि वीडियो कैसी लगी, और शेयर ज़रूर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि जो ये क्लासेस चल रही हैं सबको पता लगे कि हाँ क्लासेस चल रही हैं और वो भी ज्वाइन कर सकें, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, आगे जो उनका नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है उसको। Thanks for watch.